नमस्कार, स्वागत है Money Guru में आपका। मैं हूँ आपके साथ शालिनी कपूर तिवारी। आजकल हर चीज बहुत आसानी से loan पर मिल जाती है, फिर चाहे हम खरीदारी ऑनलाइन करें या फिर दुकान या मॉल से। जेब में पड़े क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल भी लोग खूब तेजी से कर रहे हैं और ऐसे में loan पर हो रही खरीदारी की दौड़ में हमें जरा रुक करके ये देखना भी जरूरी हो जाता है कि कहीं हम गैर जरूरी चीजों के लिए भी loan तो नहीं ले रहे हैं। और सबसे बड़ा सवाल कि आखिरकार वो कौन से आठ तरीके हैं जिनके जरिए ये पता लगाया जा सकता है कि कोई कर्ज के जाल में फंसता तो नहीं चला जा रहा। इन्हीं सब बातों पर आज हमारे साथ इस खास पेशकश में जुड़ने certified investment adviser Harsh Rungta. बहुत स्वागत है सर आपका शो में।
Thank you, it's a pleasure.
और सर अगर loan की मैं यहाँ पर बात करूँ तो आजकल जो ट्रेंड चला है उसमें सबसे ज्यादा loan के चक्कर में जो युवा वर्ग है वो फंसता जा रहा है। तमाम तरह के आप सर्वे सामने आते हैं, उनको भी अगर देखें तो ज्यादातर बाहर घूमने फिरने के लिए या फिर महँगे मोबाइल या गैजेट लेने के लिए आसान शर्तों पर ये जो ईएमआई मिल रही है, कहीं इसी के चक्कर में युवा सबसे ज्यादा तो इस जाल में नहीं फंस रहे हैं। आपका क्या नजरिया है, किस तरह से आप इसे देख रहे हैं?
सी, सबसे पहले ये कोई नई बात नहीं है तो आ, मतलब आ, loan की वजह से खरीदारी बढ़ना ये सबको पता है और जब आसानी से loan मिलता है आ, तो क्लियरली लोग आ, अगर समझो बेस प्रोडक्ट ले रहे थे तो उसका हायर एंड प्रोडक्ट लेंगे, impulse buying करेंगे, ये एक नोन फैक्ट है। और इसी के लिए जो रिटेलर्स होते हैं वो ऑप्शंस हमेशा रखेंगे क्रेडिट का, चाहे क्रेडिट कार्ड का हो या फिर लोन्स का हो। तो और ये नई बात नहीं, I think that is absolutely clear. और ये मेरे ख्याल से बहुत क्रेडिट मिलना ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब आप सोचिए कि आज से 40 साल पहले की अगर हम बात करते तो घर खरीदना लोगों के लिए बड़ी चीज़ थी, loan नहीं मिलता था। आज की तारीख में होम loan मिलना इतना आसान हो गया और उसी वजह से करोड़ों हिंदुस्तानियों ने अपना घर खरीद लिया जो आज से 40 साल पहले शायद हम सोच भी नहीं सकते थे। तो कर्ज बिल्कुल बुरा नहीं है, लेकिन कर्ज से ना ज़रूरत चीज़ें खरीदना आ, वो शायद आपके लिए अच्छा नहीं है। तो I think कर्ज एक बहुत महत्वपूर्ण इंस्ट्रूमेंट है, उसका इस्तेमाल आप अच्छी चीज़ के लिए करें या अच्छी चीज़ के लिए नहीं करें, ये मेरे ख्याल से कंज्यूमर के हाथ में है।
हम्म, बिल्कुल। और हर्ष जी, जैसा आपने बताया कि अच्छे काम के लिए अगर हम loan ले रहे हैं तो वो हमारे लिए अच्छा भी है, और खास करके जो घर के लिए loan है वो आपने कहा कि पहले बहुत मुश्किल से मिलता था, अब बहुत आसानी से मिलता है। लेकिन जो बात आपने भी यहाँ पर मेंशन की कि हम किस चीज के लिए loan ले रहे हैं, इसकी अगर मैं बात करूं तो आजकल का जो ट्रेंड है गैर जरूरी चीजों के लिए लोग loan ले रहे हैं, वो कौन-कौन सी बातें आपको समझ में आती हैं जब लोगों को जरूरत तो नहीं होती है लेकिन फिर भी loan ले लेते हैं, कौन-कौन से रीजंस है?
तो सबसे बड़ा रीज़न ऑफ कोर्स यही है कि आसानी से loan मिल रहा है। आ, मतलब जो पहले अगर एक छोटे से वर्ग को loan मिला करता था, अब शायद हर किसी को loan मिल सकता है। आ, आपने अभी काम करना शुरू किया है, आपको भी loan मिल जाएगा। आ, आप कई सालों से काम कर रहे हैं, आपको भी मिल जाएगा।
हम्म।
आपकी सैलरी पंद्रह बीस हज़ार है, आपको भी loan मिल जाएगा। आपकी सैलरी एक लाख रुपया है तो उनको तो पहले भी मिलता था, आज भी मिल जाएगा। अनसिक्योर्ड मिल जाएगा। कोई चीज़ खरीदने के लिए तुरंत का तुरंत मिल जाएगा। आप दुकान में रहिए, ऑनलाइन रहिए, तुरंत का तुरंत loan मिलता है। सो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन की जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो आज तकनीक की वजह से, क्रेडिट ब्यूरो की वजह से आज पॉसिबल है कि आपको कोई चीज़ खरीदनी है और उसके लिए loan चाहिए तो तुरंत की तुरंत आपका loan सैंक्शन हो जाता है।
हम्म।
वो loan दुकानदार को डायरेक्टली पेमेंट कर दिया जाएगा, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे फिजिकल हो। और बाकी का जो भी छोटा मोटा डाउन पेमेंट है वो आप करिए और सामान अपने साथ ले जाइए, या सामान ऑर्डर हो जाता है, आपके घर डिलीवर हो जाएगा।
हम्म।
तो ये जो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन है ये एक नई चीज़ है।
जी।
ये पिछले दो तीन चार पाँच सालों की देन है जो कि टेक्नोलॉजी के वजह से अवेलेबल हुआ है।
हम्म, बिल्कुल। और आप कैसे डेब्ट ट्रैप में फंसते चले जा रहे हैं, किन चीजों को देख करके आप समझे, ये मैं हर्ष जी से समझूंगी। व्यूअर्स को मैं एक बार बता दूं कि ट्विटर और Facebook दोनों ही जगह हम लाइव हैं, आप चाहें तो अपने सवाल पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप अपना जवाब लिखिए, सवाल लिखिए और हर्ष जी उसका जवाब देंगे। अब हर्ष जी, आठ तरीकों की अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो किस तरह से पहचाने कि हम डेब्ट ट्रैप में फंसते चले जा रहे हैं, वो कौन से, मैं कहूं कि ऐसे अंदेशे हैं या वो ऐसी चीजें हैं जो अगर आपकी लाइफ में घटित हो रही है तो आप ये समझें कि कहीं ना कहीं आप गलत कर रहे हैं। जो क्रेडिट कार्ड का बिल आप चुका रहे हैं आगे चल करके आपको परेशानी में डाल सकता है। डेब्ट ट्रैप में अगर कोई फंस रहा है, पहचाने कैसे? आठ तरीके।
सो, कई तरीके हो सकते हैं। I think सबसे बड़ा तो तरीका ये है कि अगर जो भी आपकी आय है उसमें से आप अपना खर्चा नहीं चला पा रहे हैं क्योंकि आपको पहले जो आपने loan लिए हैं उनका रिपेमेंट कर रहे हैं और वो खर्चा आप चला नहीं पा रहे हैं, तो वो एक क्लियर सिग्नल है कि आपकी जो आमदनी है वो खर्च से कम है और इस वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही है या आपने अपनी आमदनी पहले से खर्च कर रखी है। सेकंड is credit card पे आउटस्टैंडिंग होना ही मेरे हिसाब से that itself is a warning signal, because credit card को रोल ओवर करना एक खतरे का अंदेशा है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड पे जो रोल ओवर चार्जेस होते हैं वो 24-30 परसेंट से लेके 50 परसेंट तक के चार्जेस होते हैं। तो क्रेडिट कार्ड पे क्रेडिट यूज़ करना बहुत ही डेंजरस चीज़ है। और कई चीज़ें इसमें से हो सकती है कि loan लेना, जैसे हम हमारा तो ये मानना है कि loan ऐसी चीज़ के लिए लें जिसकी वजह से आपकी इनकम बढ़े, या तो आपकी इनकम बढ़े या आपके असेट्स बढ़े और वो आपके आमदनी के हिसाब से उपयुक्त हो। The triple A principle, it should be, it should add to assets, add to income and it should be appropriate for you. तो अगर ये तीन प्रिंसिपल्स सेटिस्फाई होते हैं तो वो loan आपके लिए अच्छा है, वरना वो loan आपके लिए इतना अच्छा नहीं है।
हम्म और आजकल एक चीज और देखने को मिल रही है हर्ष जी कि अगर मैंने कोई loan लिया है, बैंक मुझसे बार बार आ, मुझे परेशान कर रहा है, कह रहा है कि भाई आप ईएमआई काफी वक्त से नहीं चुका पा रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में आ, मैं ये चेक करती हूँ कि कहीं किसी दूसरे अकाउंट में अगर मुझे पर्सनल loan पहले से ही अप्रूव्ड है और मिल रहा है तो एक loan को चुकाने के लिए मैं दूसरा loan ले लेती हूँ। ये भी एक ट्रेंड काफी आजकल चला हुआ है। और ऐसे में होता क्या है कि एक loan तो आपके ऊपर होता ही है, वो खत्म होता है, लेकिन दूसरा आपके ऊपर चढ़ जाता है। तो इससे आप किस तरीके से देखते हैं, क्या ऐसा करना ठीक है और अगर नहीं तो किस तरह से बच सकते हैं इससे?
तो ऐसा तो जब सरकार तो खैर हर हर देश की सरकार ये हमेशा से करती आई है, नया loan लेती है पुराना loan चुकाने के लिए, लेकिन आ, हम अगर ये करें तो ये हमारे आर्थिक सेहत के लिए आ, अच्छा नहीं होगा। क्लियरली अगर आप ऐसे टाइप के ट्रैप में फंस गए हैं कि आपको नए loan लेने पड़ रहे हैं पुराना loan चुकाने के लिए, तो इसको ब्रेक करने के दो तीन तरीके हैं। या तो आप अपने सगे संबंधियों में, परिवार में, दोस्तों से एक बार loan लें जिसे आप बाद में चुकाएं, फ्रेंडली बेसिस पे अगर आपको loan मिलता हो और कम से कम बाहर की सारी लाइबिलिटीज आप चुका दें और फिर एक डिसिप्लिन्ड तरीके से अगर आप ज़िंदगी जिएंगे और फिर धीरे धीरे करके वो जो loan लिया था वो चुका देंगे, that is one possibility.
Ji.
Second possibility होता है कि आप सिक्योर्ड loan लें।
बिल्कुल।
आप अगर मूवेबल आपके पास कोई असेट्स है, जैसे ज्वेलरी है, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं, बॉन्ड्स हैं, शेयर्स हैं, अगर उन पे अगर आप loan लें तो उसमें आपको एक बार सिर्फ इंटरेस्ट सर्विसिंग भी अगर आप करेंगे तो चल जाता है। उसमें एक जगह कंसोलिडेट कर लें, सस्ता मिल जाएगा। जो हाई कॉस्ट आपके लोन्स हैं उनको चुकता करें और फिर धीरे धीरे इस loan को चुकाएं। लेकिन कोई भी स्ट्रैटेजी आप अपनाएंगे, फ्यूचर में अगर आप डिसिप्लिन नहीं रहेंगे तो कोई भी स्ट्रैटेजी सक्सीड नहीं हो सकती।
जी बिल्कुल। हम्म।
So the first step is to discipline.
hmm.
अपना खुद का खर्चा आपको जो है डिसिप्लिन करना पड़ेगा, अपनी आमदनी में लाना पड़ेगा।
जी। बिल्कुल।
जैसे हमें सिखाया गया था कि
बिल्कुल, डिसिप्लिन हर जगह जरूरी है, डेट ट्रैप से बचने के लिए भी और निवेश करने के लिए भी। हमेशा ही हम अपने व्यूअर्स को कहते हैं। और हर्ष जी, इस वक्त एक कॉलर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं, विपिन यादव ने हमें फोन किया है। स्वागत है सर शो में आपका। बताएं, जानना क्या चाहते हैं? loan से जुड़ा हुआ आपका एक सवाल है, काफी परेशान भी आप हैं, डिटेल में हमें बताएं क्या सवाल है।
हाँ मैम, मेरा सवाल है, आ, मेरे फादर ने ना अभी मॉर्गेज loan लिया है थर्टी सिक्स लाख का, टेन परसेंट पे बारह साल के लिए, और मेरी फादर की एज है फिफ्टी वन ईयर्स और उनके सेविंग अकाउंट में अभी six to seven lakh rupees अभी हैं।
ठीक है। हम्म हम्म
और मेरा सवाल ये है, क्योंकि जो हमने मॉर्गेज loan लिया है वो जिस घर में हम रह रहे हैं उसके लिए लिया है, तो मैं एक, एक लमसम इन्वेस्टमेंट चाहता हूँ म्यूचुअल फंड में, ताकि जो मेरा loan अमाउंट है वो कवर अप हो सके। और एक मैं अभी स्टार्टिंग करी है मैंने अर्निंग, तो मैं एक एसआईपी प्लान भी चाहता हूँ जिसमें मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूँ पाँच से छः हज़ार रुपये। तो मुझे कोई एक एसआईपी प्लान बताएं मैम।
ठीक है।
और क्या इन्फ्लेशन को बीट करने के लिए हर साल मुझे छः से सात परसेंट एसआईपी अमाउंट में इंक्रीज करना होगा या उसकी कोई नेसेसिटी नहीं होती है?
चलिए, एक तो आपकी आ, आपका ये जो सवाल है बहुत अच्छा है, क्योंकि इन्फ्लेशन रेट हमने देखा है कई बार लोग ख्याल नहीं रखते हैं जब निवेश करते हैं, लेकिन आप इस बारे में सोच रहे हैं, ये बहुत अच्छी चीज है। हर्ष जी, आप क्या इन्हें एडवाइस करेंगे, किस तरह से इनका ये loan भी आ, ये चुका सकते हैं और आगे निवेश भी कर सकते हैं?
तो दो चीज़ें हैं विपिन जी। एक तो ये क्लियर नहीं था आपके सवाल से कि ये जो 10 परसेंट का loan आप दे रहे हैं, ये इसका जो ब्याज है इसके सामने आपको टैक्स डिडक्शन मिल रहा है कि नहीं, ये क्लियर नहीं है। मेरे ख्याल से आपने ये कहा कि ये loan अगेंस्ट प्रॉपर्टी है या loan अगेंस्ट प्लॉट है, तो ये क्लियर नहीं है कि इसके सामने जो आपको इंटरेस्ट है वो डिडक्टिबल है कि नहीं। अगर घर बनाने के लिए ये loan लिया है तो ये डिडक्टिबल होना चाहिए, तब आपका कॉस्ट 10 परसेंट नहीं है, जो भी आपकी टैक्स रेट होगी उसके मुताबिक ये जो भी साढ़े आठ, नौ, सात, साढ़े छः, डिपेंडिंग ऑन कितना इनकम है उस पर डिपेंड करता है, उसके हिसाब से ये उसकी कॉस्ट हो जाएगी। साइड में अगर आपको इसको रीपेमेंट करना है और अगर आपको भी टैक्स ब्रेक की ज़रूरत है तो आप इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम में इसको इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको टैक्स ब्रेक की ज़रूरत है एटीसी के तहत, उसको सिस्टमेटिकली हर महीने करिए, जैसे आपने कहा पाँच से छः हज़ार रुपये आपको अगर करना है तो इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम में करिए। और अगर टैक्स ब्रेक की ज़रूरत नहीं है तो कोई भी लार्ज कैप फंड में, और लार्ज कैप फंड में आज की तारीख में आ, मैं रिकमेंड करता हूँ निफ्टी इंडेक्स फंड या Nifty next fifty index fund में आप आ, पैसों का निवेश करिए, ताकि आपको अच्छा स्प्रेड मिले, ओवर टाइम ही रिटर्न मिलेगा। इक्विटी में आप सिस्टमैटिकली भी करेंगे तो भी आप ये ध्यान रखें ज़रूर से कि कभी ना कभी उसमें आपका कैपिटल नेगेटिव होना है, उससे घबराइए नहीं। जो अपना लक्ष्य है आठ से दस साल का, वो ध्यान में रखते हुए ही ये इन्वेस्टमेंट आपको करना है। और उसके बाद उसमें आपको आज की तारीख में टैक्स के बाद ग्यारह से बारह परसेंट रिटर्न मिलना इतना शायद डिफिकल्ट नहीं है, बशर्ते कि आप रेगुलरली इन्वेस्ट करते रहें, बीच में रोके ना, बीच में पैसे ना निकालें, स्पेशली खास करके जब मार्केट लो हो तब।
हम बात कर रहे हैं कि loan तो आसानी से मिल जाता है, लेकिन उसे क्या आप हर बार चुका भी पाते हैं आसानी से? क्योंकि कई बार आप ऐसा loan ले लेते हैं जिसकी जरूरत तो आपको नहीं होती है, लेकिन क्रेडिट कार्ड हाथ में है या फिर बैंक बहुत आसानी से loan दे रहा है, इसलिए आपने loan ले लिया। और हर्ष रूंगटा जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। हर्ष जी इस वक्त एक कॉलर फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं, तो उनका भी रुख कर लेते हैं। अनुराग श्रीवास्तव ने हमें फोन किया है। अनुराग जी, स्वागत है शो में आपका, बताएँ सवाल क्या है?
जी मैडम, मेरा क्रेडिट स्कोर 791 है। मैं ये जानना चाहता था कि मुझे loan कितना मिल सकता है?
हम्म चलिए, हालाँकि अनुराग जी आपका क्रेडिट स्कोर ठीक ठाक है, ऐसा नहीं है कि आपको loan नहीं मिल पाएगा, लेकिन हर्ष जी इनके क्रेडिट स्कोर के ऊपर आप क्या कहेंगे?
नहीं, स्कोर तो बहुत अच्छा है, सेवन नाइन्टी वन बहुत ही अच्छा स्कोर है। एनी स्कोर साढ़े सात सौ के ऊपर कोई भी स्कोर अच्छा स्कोर है। आ, लेकिन आपको loan चाहिए कितना है, आपकी आय कितनी है, कितने सालों के लिए चाहिए, क्या टाइप की सिक्योरिटी देंगे, ये सारे सवाल भी आ, आ, उनका जवाब होना भी बहुत ज़रूरी है। बिकॉज़ अच्छा क्रेडिट स्कोर अगर नहीं होगा तो loan मिलने में दिक्कत होगी, लेकिन अच्छा क्रेडिट स्कोर है सिर्फ उसी वजह से आपको loan मिल जाएगा ये नहीं है। आपको loan मिलने में सहूलियत होगी, लेकिन कितना loan मिलेगा वो आपके आय पे डिपेंड होगा, आपकी नीड पे डिपेंड होगा, टेन्योर पे डिपेंड होगा, सिक्योरिटी पे डिपेंड होगा।
हम्म, सिर्फ क्रेडिट स्कोर आपका अच्छा है इसका मतलब ये नहीं आप जितना चाहें उतना loan आपको मिल जाए, उसके लिए भी कुछ पैरामीटर हैं, कुछ चीजें हैं जिन्हें बैंक देता है और उसके बाद आपको loan देता है। हर्ष जी, एक सवाल हमारे पास Facebook पे भी आया है तो उसे भी शामिल कर लेते हैं। मोहित जी ने हमसे Facebook पर पूछा है कि तेरह लाख का ऑलरेडी होम loan चल रहा है इनके पास और क्या ये दूसरा घर भी खरीद लें loan के ऊपर रेंटल इनकम के लिए, सलाह क्या देंगे?
तो सलाह तो ये है कि जो सेकेंड होम है, I am assuming कि जो पहला घर है वो उसमें खुद रह रहे हैं, तो जो सेकंड घर खरीद रहे हैं वो सिर्फ अगर इसलिए खरीद रहे हैं कि मैं होम loan ले लूँगा, उसका डिडक्शन मुझे मिल जाएगा, तो ये मैं हर दर्शक से बताना चाहता हूँ कि डिडक्शन मिलने से आपकी ब्याज की दर कम हो जाती है, आप फिर भी ब्याज दे रहे हैं, यू आर पेइंग समथिंग, ये आप ध्यान रखिए।
हम्म। हम्म।
टैक्स ब्रेक मिलने से उसकी दर कम हो जाती है, आप 9% पे दे रहे हैं, टैक्स ब्रेक मिलने की वजह से छः, साढ़े छः, सात परसेंट आपको लग रहा है। ये ध्यान रखिए कि छः परसेंट पे आप दे रहे हैं, छः परसेंट पे बोरो करके आपको एक फ्लैट में इन्वेस्ट करना चाहिए क्या, ये आपके प्लान पे डिपेंड करेगा, आपके दूसरे एसेट्स क्या हैं। आप ये सोचिए कि आज रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी पे बम्बई जैसे शहर में दो परसेंट के आसपास यील्ड मिलती है और छः परसेंट सात परसेंट आपका कॉस्ट लग रहा है, इवन अगर आपको डिडक्शन मिल रहा है तो।
हम्म।
तो ये पाँच परसेंट का जो गैप है ये कैपिटल एप्रिसिएशन से पूरा हो पाएगा नहीं हो पाएगा, ये चीज़ें आप अपने सलाहकार से बात करिए, वित्तीय सलाहकार से आप बात करिए, फिर ही डिसीजन लीजिए।
जी।
एक टैक्स डिडक्शन के मोह में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट करना बिना सोचे समझे बहुत सही बात नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
जी, तो टैक्स डिडक्शन या फिर अगर आप रेंटल इनकम के लिए ऐसा कोई भी loan लेना चाह रहे हैं तो उसके बारे में आपको दो बार जरा सोच लेने की जरूरत है, उसके बाद ही आप ऐसा कोई डिसीजन लें। और हर्ष जी, हमारे पास एक मेल भी आई हुई है तो उसे भी शामिल कर लेते हैं शो में। बेंगलुरु से हमें सतीश जी ने मेल भेजी है। ये कहते हैं कि निजी कंपनी में ये काम कर रहे हैं, फिलहाल तिरानवे हजार रुपए महीना इनकी आमदनी है, तीन loan इनके ऑलरेडी चल रहे हैं। देखिए आज का जो हमारा टॉपिक है उससे ये मेल काफी हद तक मिलती जुलती है। आईसीआईसीआई से 18 लाख का loan इन्होंने लिया, पांच ईएमआई दे चुके हैं। एचडीएफसी से हो सकता है अब तक ईएमआई इनकी कुछ बढ़ भी गई हो क्योंकि मेल थोड़ी पुरानी है, शायद अब तक छह ईएमआई इन्होंने दे दी हो। एचडीएफसी से 17 लाख का loan इन्होंने लिया, एक ईएमआई ये दे चुके हैं। बजाज फ्लेक्सी loan से भी साढ़े आठ लाख का loan इन्होंने लिया है। तो loan की जो ईएमआई है वो इनकी टेक होम सैलरी से भी अब ज्यादा हो चुकी है। बासठ हजार रुपया महीना ईएमआई ये चुका सकते हैं, इनका कहना है। फिलहाल जो loan चुका इन्हें चुकाना है वो असमर्थ है, ये कहने में नहीं चुका सकता। अब इनका ये कहना है कि अगर मैं नहीं चुकाऊंगा तो डिफॉल्टर हो जाऊंगा। बैंक से इन्होंने मदद मांगी, बैंक ने मना कर दिया। इसके अलावा इन्हें धमकी भरे कॉल्स भी आ रहे हैं, परिवार को भी धमकियां मिल रही हैं। तो क्या इनके पास ऑप्शन है, क्या कुछ ये कर सकते हैं, समझना चाहते हैं।
सी, ऐसा है कि अगर आपने loan लिया है तो चुकाना तो आपको पड़ेगा भी और चाहिए भी। मतलब आपको ये जो चीज़ें थी ये पहले भी तो सोचनी चाहिए थी एज अ कंज्यूमर। जब आप ये loan ले रहे थे तो तब आपको सोचनी चाहिए थी। जहाँ तक रिकवरी का या धमकी भरे कॉल्स का सवाल है, वो आप अगर because जो भी बैंक्स हैं या एन बी एफ सीज हैं, उनको कानून के दायरे में रहकर रिकवरी करना पड़ता है और धमकी देना फ़ोन पर अलाउड नहीं है, रजिस्टर्ड नंबर से फ़ोन आना चाहिए, वो सारे रूल्स और रेगुलेशंस हैं और आजकल वो काफ़ी हद तक फॉलो होते हैं। अगर आपको धमकी भरे कॉल्स आ रहे हैं तो सबसे पहले आप बैंक में कंप्लेंट करिए कि मुझे धमकी भरे कॉल्स आ रहे हैं, आप रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो नहीं कर रहे हैं, मैं आपकी कंप्लेंट बैंकिंग ओम्बड्समैन में या आरबीआई में करूंगा। ऐसे अगर आप वार्निंग देंगे तो मेरे ख्याल से एटलीस्ट बैंकों से और एनबीएफसी से धमकी भरे कॉल्स आने बंद हो जाएंगे।
बिल्कुल।
लेकिन ये समस्या आपकी रहेगी, जैसे मैंने कहा, loan चुकाने का आप कोई जरिया करिए, या तो परिवार वालों से, मित्रों से कोई पैसा जमा करिए, या आपकी जो भी असेट्स हैं, मूवेबल असेट्स हैं, ज्वेलरी है, इंश्योरेंस पॉलिसीज हैं, बॉन्ड्स हैं, शेयर्स हैं, उनके सामने अगर आपको loan मिले, अगर आपने ऑलरेडी भी डिफॉल्ट कर दिया है तो भी इनके सामने आपको loan मिल सकता है और उस loan से एक मुश्त कम से कम एक वन टाइम सेटलमेंट आप इन सब के साथ करिए तो ये शायद पॉसिबल हो, because हो सकता है कि चूंकि मेल पुरानी है, ऑलरेडी डिफॉल्ट में चले गए होंगे, तो अगर वन टाइम सेटलमेंट कर दें तो फिर उसको धीरे धीरे किसी तरीके से फ्यूचर में चुकाएं।
जी जी जी।
लेकिन सेटलमेंट करना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, और इसी की आज हम बात भी कर रहे थे कि ऐसे बहुत से व्यूवर्स होते हैं। जी, सेटलमेंट करना ज़रूरी है और यही हम बात भी कर रहे थे कि बहुत से ऐसे व्यूवर्स हैं जिनकी जो टेक होम सैलरी है उससे भी ज़्यादा कहीं ना कहीं उनका loan हो जाता है, उसकी ईएमआई हो जाती है और आगे चल करके वो परेशान भी होते हैं। हर्ष जी, वक्त बहुत कम है, चलते चलते एक छोटा सा कमेंट मैं आपसे लेना चाहूंगी। आप जो लोग इस तरह का कर्ज लेते हैं, जैसे अभी हमने जिन व्यूवर की बात की, जिस मेल की हमने बात की, ऐसे लोगों को आप क्या सलाह देंगे? और हर वो शख्स जो क्रेडिट कार्ड हाथ में लेकर के घूमता है और अपनी सैलरी से ज्यादा खर्च कर देता है, इन दो लोगों के लिए क्या आपकी राय होगी? बहुत शॉर्ट में सर।
सो, खर्च उतना ही करें जितना आपकी आमदनी हो। वॉरेन बुफे जो इन्वेस्टमेंट गुरु हैं, उन्होंने कहा कि if you buy things that you don't need, you will have to sell things that you need. तो जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है उसे अगर आप खरीदेंगे तो भविष्य में जिस चीज़ की आपको ज़रूरत है उसे आप आपको बेचना होगा। तो अपने खर्चों को अपने आमदनी में रखिए। loan हमेशा लॉन्ग टर्म चीज़ों के लिए, जैसे घर हुआ या और कोई रिसोर्सेज हुए, आ, उसी चीज़ के लिए ले, कंज्यूमरिस्ट चीज़ों के लिए loan ना लें।
जी। हम्म, बिल्कुल, और इस चीज को आप नोट भी कर लें ताकि आगे चल करके आपसे गलती ना हो। हर्ष जी, हमारे साथ आज जुड़ने के लिए शो में बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
Thank you.
तो Money Guru में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन आप देखते रहिए Zee Business.